तो ये बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का Sports Yaari में। मेरा नाम है शुभेंदु पांडे और दो दिनों का आईपीएल ऑक्शन खत्म हो चुका है और उसके बाद लगातार सभी टीमें जो आईपीएल दसों टीमें हैं उन्होंने अपने क्रम को तैयार कर लिया है और इस क्रम में कौन सी टीम बेहतर है, कौन सी टीम में क्या खामियां, उसी को लेकर हम लगातार टीमों पर बात कर रहे हैं। उसी क्रम में आज हम बात करेंगे Sunrisers Hyderabad की, किस टीम की जो ओपनिंग है या बल्लेबाजी है, गेंदबाजी है, मिडिल ऑर्डर में क्या परेशानी है, उसी के साथ आपके साथ इसमें बात करेंगे। और फिलहाल इस ऑक्शन में जो खिलाड़ियों पर दाव लगाया हैदराबाद ने 23 खिलाड़ियों को चुना है और वो 23 खिलाड़ी आपके सामने हैं। मैं उस पर एक एक करके आपको बताऊंगा कि आखिर उन प्लेइंग इलेवन में कौन-कौन से खिलाड़ियों पर उन्होंने दाव लगाया है। तो फिलहाल आपको बता दें कि जिस तरीके से जो आप शुरुआत में देख रहे हैं केन विलियमसन और इसके अलावा उमरान मलिक, अब्दुल शमद, ये वो तीन खिलाड़ी हैं जिनको हैदराबाद की टीम ने रिटेन किया था। उसके बाद अगर बात की जाए तो निकोलस पूरन, उनको 10 करोड़ 75 लाख में इन्होंने खरीदा है। उसके बाद राहुल त्रिपाठी हैं इनके टीम में, प्रियम गर्ग हैं, एडम मार्करम हैं, आर समर्थ हैं, शशांक सिंह, इसके अलावा विष्णु विनोद हैं और अगर बात की जाए तो ग्लेन फिलिप्स को भी इन्होंने अपनी टीम में जोड़ा है। साथ ही उमरान मलिक तेज गेंदबाजी के मामले में उन्होंने पहले ही रिटेन किया हुआ था। जगदीश सुचित हैं, श्रेयस गोपाल, कार्तिक त्यागी तेज गेंदबाज, उनको 4 करोड़ में खरीदा। नटराजन की फिर से टीम में वापसी हुई है, उनको भी 4 करोड़ रुपए मिले हैं। भुवनेश्वर कुमार टीम में है, पिछले बार भी इसी टीम का हिस्सा थे। सीन एबॉट तेज गेंदबाजी में इन्होंने एक और इजाफा किया है। इसके अलावा सौरभ दुबे, फजल फारूकी भी टीम में है, अब्दुल शमद जो पहले भी टीम में थे, रिटेन किए गए थे। अभिषेक शर्मा 6 करोड़ 5 लाख में अभिषेक शर्मा पर बोली लगी है और जैसा कि हम जानते हैं कि अभिषेक शर्मा वो एज ए स्पिन गेंदबाजी भी कर लेते हैं और शानदार तरीके से बल्लेबाजी भी। वाशिंगटन सुंदर को 8 करोड़ 75 लाख रुपए मिले हैं। उसके अलावा मार्को एंसन और रोमारियो शेफर्ड जो आखिरी के दो हैं, मार्को एंसन और रोमारियो शेफर्ड दोनों लगातार अच्छे फॉर्म में भी हैं और दोनों को लेकर वही बात की जा रही है कि किस तरीके से टीम इनका यूज करती है। टीम में अगर देखा जाए तो पहले दिन के नीलामी के बाद थोड़े बहुत जरूर सवाल थे कि भाई बल्लेबाजी अभी तक सिर्फ एक्सपीरियंस की कमी नजर आ रही थी, लेकिन हाँ जब डे टू आया ऑक्शन का, वहां पर हैदराबाद की टीम ने जरूर अच्छा खासा खरीदारी की। दूसरे दिन जहां इसके टीम में अगर देखते हैं तो सीन एबॉट आते हैं, उसके अलावा चाहे वो निकोलस पूरन है टीम में आ जाते हैं, एडम मार्करम आ जाते हैं, तो मिडिल ऑर्डर को लेकर जो तमाम सवाल चल रहा था उसको कहीं ना कहीं इस टीम ने भर दिया। तो लेकिन एक सवाल जो अभी भी निकलकर सामने आता है और लगातार ये पूछा भी जा रहा है कि क्या जो ओपनिंग क्रम रहेगी हैदराबाद को, उसको कैसे देखती है टीम, ओपनिंग में किससे करवाती है, क्योंकि वो अभी भी सबसे बड़ा सवाल है। क्या राहुल त्रिपाठी के साथ एडम मार्करम ओपनिंग करते हैं या फिर राहुल त्रिपाठी के साथ अभिषेक शर्मा ओपनिंग करेंगे, ये दो सवाल हैं। और इसके अलावा मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो थोड़ी सी इनएक्सपीरियंस नजर आती है वहां पर। अगर बात की जाए एडम मार्करम खेल लेते हैं, निकोलस पूरन खेल लेते हैं, साथ ही आपके पास केन विलियमसन है, तो तीन अगर आपके पास ये ये लाइनअप हो जाता तो यानी कि आपको गेंदबाजी में टोटल इंडियन गेंदबाजों के पास जाना होगा, क्योंकि फिर आप देखते हैं कि आपके पास मार्को रोमारियो शेफर्ड भी हैं। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो टीम ने अपने बैलेंस को बेहतर किया है, लेकिन सवाल यही है कि मिडिल ऑर्डर में क्या जो अब्दुल समद हो जाते हैं, वहां पर एक आपके पास हिटर भी जरूर अच्छा है, लेकिन बीच में क्या कोई इंडियन प्लेयर और हो सकता था जो उस उस मजबूती को और बेहतर करता है, क्योंकि नाम तो जरूर बड़े हैं, लेकिन वही है ना कि सारे खिलाड़ी के फॉर्म को लेकर सवाल है कि कितना बेहतर किस हिसाब से एडम मार्करम चल रहे हैं या फिर निकोलस पूरन, जैसे कि जानते हैं कि उनके पास काबिलियत है, लेकिन उस लिहाज से उनका फॉर्म जो है वो उतना बेहतर नहीं जाता, ना ही आईपीएल में अभी तक उस लिहाज से उनसे बेहतर प्रदर्शन देखने को मिले। तो ये दो तीन सवाल हैं जिसको लेकर हैदराबाद का टीम इस पूरे आईपीएल पंद्रह का जो सीजन होगा उसमें नजर आएगी। लेकिन एक और चीज है कि क्या अभिषेक शर्मा ओपनिंग करते हैं, नजर आएंगे या नहीं आ जाएंगे। तो ये पूरी टीम एक बार आपके स्क्रीन पर जो हमने बताया कि Kane Williamson, Nicholas Pooran, Tripathi, Priyam Garg, Priyam Garg जो पिछली बार भी हैदराबाद का हिस्सा थे, उस बार भी टीम में है। तो फिलहाल एक बार आपके स्क्रीन पर जैसे कि नजर आ रहे हैं केन विलियमसन, पूरन, त्रिपाठी और प्रियम गर्ग, मार्करम, are Smith, Shashank Singh, Vishnu Vinod भी विकेट कीपर हैं, ग्लेन फिलिप्स भी विकेट कीपर हैं। तो दो तीन विकेट कीपर के ऑप्शन है, निकोलस पूरन भी है, तो ये सारा बेहतरीन हो जाता है, हैदराबाद की टीम को अच्छा बनाता है। लेकिन वही चीजें हैं जो एक सवाल था कि भाई शायद हैदराबाद की टीम को लेकर लोग पहले दिन जो कह रहे थे कि उतनी बेहतर नहीं नजर आई, लेकिन दूसरे दिन की खरीदारी के बाद टीम अच्छी लग रही है और मुझे लग रहा है कि विलियमसन के जो ये तेईस लड़ाके हैं ये ऑक्शन के लिए बेहतर तरीके से तैयार हैं और आईपीएल में एक बेहतरीन फाइट बैक करने के लिए टीम तैयार है, क्योंकि जिसे हमने देखा था वार्नर के ना रहने पर जिस तरीके से पिछले बार का सीजन गया था, तो उम्मीद करते हैं कि हैदराबाद की इस बार जोरदार तरीके से वापसी होगी। केन विलियमसन, मार्करम, पूरन एक जोरदार तरीके से खेलेंगे। फिलहाल ये वीडियो था हैदराबाद की टीम को लेकर। इसके अलावा हम लगातार बाकी टीमों को भी, भी वीडियो पड़े हुए हैं Sports Yaari पर, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो उनको भी देखिए और लगातार हम वीडियो कर भी रहे हैं। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आते हैं तो आप Sports Yaari को जरूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बाकी आप इस टीम के बल्लेबाजी, गेंदबाजी और मिडिल ऑर्डर को लेकर क्या सुझाव देते हैं, आपको क्या लगता है कि हैदराबाद की टीम आपके हिसाब से कितनी बैलेंस है और कहां पर कामियां कमियां हैं, उसको जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। फिलहाल इस वीडियो में धन्यवाद। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।